नमस्कार कहते हैं कि कभी किसी की नकल मत करना कभी किसी की कोफी मत करना क्योंकि जब आप किसी की नकल करोगे आप किसी कोफी करोगे तो आप अपना अस्तित्व खोदो आप हर बात उसको सोचोगे और मैं भी ऐसा करूँ मैं भी वैसा करूँ तो आप अपना जो वास्तित्व अस्तित्म है वो खोदो लोगे कहते हैं सही बात है नकल करना बुरी बात है नकल नहीं करनी चाहिए किसी की कोपी में नहीं करनी है लेकिन आज जो आपको बताओंगे नकल कुछ ऐसी नकल है अगर सामने वाले में तो वो नकल आपको करनी चाहिए वो नकल अगर आप करोगे तो आप आगे बढ़ोगे कुछ ऐसी नकल है तो मैं आपको बताओंगा सामने वाला यह करता है तो आपको भी करना है उसकी कोपी करना है यह नहीं ग्यार का है सामने का किसी की नकल नहीं करना है कोपी नहीं करना है तो मैं नहीं करूंगा करनी है नकल आपको कोपी करनी है किन उसके अनुसासन की कोपी करिए डेपिनेटली करिए तो आप भी अनुसासन में रहने की कोशिस करिए उससे सीखिए कि वो कैसे अनुसासन में रहता है कैसी सारी चीजे समय पर करता है कैसे वो व्यस्तित रहता है त्यान रखना अनुसासन डिसिप्लेन में रहने वाला व्यक् discipline में रहने वाला वेक्ति अगर आपका कोई या दोस्त आपका कलिक और आपके बोस या फिर कोई भी व्यक्ति अगर आपको लगता है कि और वो discipline में रहता है अनुसासन में रहता है तो कोपी करिए नो टेंसन बे जिजएक उसकी कोपी करिया आप और आप भी अनुसासन में रही है यह किसी की नकल करना कोपी करना गलत नहीं है वो अनुसासन में रह रहा है तो आप भी अनुसासन में रहोगे और अनुसासन का benefit आप जानते हो क्या होता है किसी की इमानदारी की नकल करिए अ जिरूर करना सामने व्याले व्यक्ति की इमानदारी की प्रसंसा होती है यार वोनेस्ट प्रसंन है बिलकुल फ्रोड नहीं करता है सीधा साधा है और इमानदार और इमानदार की लाइन पर चलता है तो आप इमानदार बनीए आप इमानदार रहें क्योंकि इमानदारी की करिए मेहनत की नकल करिए और किसी बात की नकल मत करना वो मेहनत करता है वो दिन रात एक करता है वो अपने लक्ष के लिए 24 गंटे अपने दिमाग में लक्ष को रखता है और 24 गंटे अपने लक्ष के लिए प्यास करता है तो उसकी मेहनत की नकल आप करिए आप के लिए गलत सामने वाला व्यक्ति अगर दिन रात एक कर रहा है महनत के लिए तो आप भी तो करिए आप भी तो महनत करते रहिए उसकी नकल करिए महनत करने की नकल करिए कोपी करिए कोई गलत पाथ निरंतरता कंसिस्टेंसी की नकल करिए आपको लगता है यार मेरा दोस्त है या कोई भी है और वो कोई भी कारी करता है तो बीच में ब्रेक नहीं करता है तो आप भी करिए ना आप भी उससे सीखिए ना आप भी उसकी कोपी करिए ना आप भी उसकी नकल करिए ना consistency किते हैं अगर आपको कुछ भी नहीं आता है लेकिन किसी कारी को आप लगातार करते होगे consistency में लगातार करते होगे तो आप भी सीख जाओगे उस कारी को बले ही कारी आपके लिए कितना ही मुश्किल क्यों नहीं हो बले ही आपके लिए पहाड क्यों नहीं हो आप सीख तो कोई गलत बात नहीं है consistency रखना आपके लिए बहुत अच्छा सावित हो सकता है गुड़ बीहेवियर की कोपी करना अगर सामने आपने देखा होगा बहुत से जन्हों बात करते हैं यार उसको व्यवार बहुत अच्छा है व्यवार परसंट तो आप भी तो कोपी करिये न आप भी तो उसकी नकल करिये ना लोग आपकी तारिफ क्यों नहीं करते हैं लोग आपकी परसंट सा क्यों नहीं करते हैं क्या नहीं यार आपका भी व्यवार अच्छा है क्यों आप भी तो व्यवार अच्छा रखें सामने वाले व्यक्ति कि अगर उसकी गुड़ बिहेव करता है लोगों को तो नो डाउंट उससे कोपी करिये नकल करिए गुड बिहेवर की आप भी गुड बिहेवर करना सीब जाओ कोई बुरी बात है अच्छी कम्यूनिकेशन की कोपी करिए नकल करिए आपको लगता है और सामने वाले वक्ती बहुत किसी से बात करता है तो इज़त देकर बात करता है आप के सिवा किसी से बात नहीं करता है, तू तराक से बात नहीं करता है, सब को सम्मान देता है, अच्छी उसकी कम्यूनिकेशन स्किल्स है सामने वाले, तो आप क्यों नहीं करते हो, आप भी उसकी नकल करें, आप भी उसकी कोपी करें, आप भी लोगों को सम्मान दें, आप आप भी लोगों को आप करके बात करें और आप भी लोगों को तू तड़ाक से बात करें कोपी करिए इसमें कोई सर्म की बात नहीं है अगर वह आपका दोस्त है आपका बोस्त है या आपका कोई अन्नोन है और उसकी अच्छी communication स्कील्स है तो आप भी उससे उससे सिखिए लूराऊट बेह डड़क सिखिए यह सरंक करना अच्छी कम्यूनिकेशन है उसकी तो आप भी सीखिय वात जिदो दूस्रों से आप नकल पर कर सकते हो वह नो डाउट आप करिए दுसरे और किसी वादों में कोपी मत करना के सी कोपी उसके पास अच्छे गड़ी है तो आप भी अच्छे गड़ी लो है तो अपको पैसे ही मत करना कोफी करना नकल करना जो मैंने आपको बताई तो यह आप आपके लिए बहुत अच्छा सावित होगा आपकी प्रस्नालिटी में अच्छा डेवल्प्मेंट आएगा और आप एक अच्छे प्रस्नालिटी के रूप में उपर कर सामने आओगे